नमस्कार, मैं अश्विनी गौतम, gauttam concept पर आपका स्वागत करता हूं। और साथियों, आज हम बात करने जा रहे हैं डीएपी खाद के बारे में। डीएपी खाद क्या होती है और इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, इसके क्या यूज है, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि जो डीएपी खाद है या उर्वरक, जिसको हम बोलते हैं फर्टिलाइजर, तो जो dap fertilizer है यह यूरिया के बाद सबसे ज़्यादा यूज होने वाला उर्वरक या फर्टिलाइजर है। सबसे ज़्यादा जो उर्वरक का यूज होता है वो यूरिया का होता है, उसके बाद आपका डीएपी का होता है। आखिर ये डीएपी है क्या, ठीक है, इस डीएपी की फुल फॉर्म क्या है? देखिए दोस्तों, DAP di ammonium di ammonium phosphate, phosphate, di ammonium phosphate, ये इसकी फुल फॉर्म है। डीएपी की शुरुआत दोस्तों 1960 में हुई थी इंडिया के अंदर, ठीक है। डीएपी डाई अमोनियम फास्फेट, जैसे कि साथियों आप जानते हो, पौधों को बहुत से न्यूट्रिएंट्स या पोषक तत्व जमीन से या मिट्टी से मिल जाते हैं, लेकिन बहुत से पोषक तत्व ऐसे हैं जो पौधों को मिट्टी से नहीं मिलते, वो हमें पौधों में डालने पड़ते हैं। अब ऐसे दोस्तों तीन उर्वरक हैं या फर्टिलाइजर्स हैं जो हमें पौधों में डालने पड़ते हैं। जैसे कि पहला है आपका नाइट्रोजन, दूसरा है फास्फोरस, फास्फोरस और तीसरा दोस्तों पोटास, तीसरा है पोटास। तो ये जो डीएपी है दोस्तों, ठीक है, इसमें क्या क्या होते हैं, इसमें दो न्यूट्रिएंट्स मेन पाए जाते हैं, ठीक है। पहले है आपका नाइट्रोजन, फर्स्ट आपका नाइट्रोजन और सेकंड है फास्फोरस। डीएपी खाद के अंदर दो न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं, पहला आपका नाइट्रोजन और दूसरा है फास्फोरस। अगर हम बात करें इनकी परसेंटेज की, तो नाइट्रोजन दोस्तों 18% होता है और फास्फोरस आपका 46% के आसपास होता है डीएपी खाद के अंदर। मान लीजिए एक कट्टा है 50 किलो का डीएपी खाद का, तो उसके अंदर 18% नाइट्रोजन मिलेगी और 46% फास्फोरस मिलेगी। अब आप कहोगे कि सर 18% नाइट्रोजन तो बहुत कम है, तो उसके लिए फ्रेंड्स फसल में या पौधों में यूरिया अलग से डाला जाता है, ठीक है। तो अब आपको पता लग गया कि इसकी परसेंटेज क्या है। अब हम बात करते हैं डीएपी की इंपॉर्टेंस के बारे में, आखिरकार इसका यूज क्या है। देखिए दोस्तों, हम गेहूं का एग्जांपल लेते हैं। हमने गेहूं की बुआई कर दी, तो जो सबसे पहले उर्वरक हमें डालना है खेत में वो है आपका डीएपी। वो क्या है? डीएपी।
जब आप गेहूं की बुआई कर देते हैं उसके 20, 25, 30 दिन बाद यूरिया की जरूरत पड़ती है। तो जो डीएपी है वो आपके पौधे की रूट इस्टेब्लिशमेंट के लिए और पौधे की ग्रोथ के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आप कुछ दिन यूरिया ना डालो, काम चलेगा, लेकिन दोस्तों जो आपको डीएपी है वो तुरंत बाद, जैसे आपने गेहूं की बुआई की उसके तुरंत बाद आपको डीएपी डालना ही पड़ेगा। अगर आप थोड़े दिन की देरी कर देते हैं, जैसे 10-15 दिन की, तो आपका पौधा बड़ा नहीं होगा। ठीक है, जो आपका, आपने जो बुआई की है उस पौधे की ग्रोथ नहीं हो पाएगी। तो दोस्तों इतनी इंपॉर्टेंस है आपकी डीएपी की। तो पौधे की डेवलपमेंट के लिए और ग्रोथ इस्टेब्लिशमेंट के लिए डीएपी खाद डालना बहुत ज़रूरी है। अब हम इसको एक एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं। मान लीजिए दोस्तों एक खेत है, ठीक है, ये खेत है, एक किला बोल लीजिए, और ये एक एकड़ का खेत है, वन एकड़। ठीक है जी। आपने इसमें किसकी बुआई की है? गेहूं की। आपने इसके अंदर किसकी बुआई की है? गेहूं की। तो फ्रेंड्स नॉर्मली गेहूं के लिए, ठीक है, मतलब कि गेहूं की पूरी फसल के लिए एक कट्टा हमें डीएपी का डालना पड़ता है। अगर आपसे कोई पूछे कि मान लीजिए भाई एक किला है आपका जिसमें आपने गेहूं की बुआई की है, तो उसमें कितना डीएपी खाद डालना चाहिए, तो आपका आंसर होगा एक कट्टा, एक कट्टा। ठीक है जी, डीएपी खाद का डलेगा। ये कितने केजी का होगा दोस्तों? ये 50 केजी का होगा, 50 केजी का होगा। और अगर हम बात करें यूरिया की, जहां पर एक एकड़ में गेहूं के आपका एक कट्टा 50 किलो का डीएपी का पड़ता है। अगर हम बात करें आपके यूरिया की, तो यूरिया के दोस्तों 2 से 4 कट्टे 50-50 किलो के लगेंगे। और अगर हम बात करें पोटास की कि पोटास की कितनी जरूरत पड़ेगी, तो साथियों 20 केजी पोटास की जरूरत पड़ेगी एक किले में गेहूं के। मतलब कि एक किले में गेहूं के एक कट्टा डीएपी का लगेगा, 2 से 4 कट्टे आपके यूरिया के लगेंगे और 20 केजी का एक छोटा कट्टा पोटास का लगेगा। ये एक सिंपल सा क्राइटेरिया है। तो अब आप एक न्यूज़ अक्सर सुनते हैं कि मार्केट में डीएपी की भारी कमी है और डीएपी के रेट काफ़ी बढ़ गए हैं। तो उसका एक कारण यह है दोस्तों, डीएपी का उत्पादन हमारे देश में नहीं होता, इंडिया में नहीं होता, हमें ये फॉरेन से मंगवाना पड़ता है।
उसी वजह से यहाँ पर कमी रहती है और इसकी कीमतों में अक्सर वृद्धि होती रहती है। पीछे इसकी कीमत चौबीस सौ रुपये तक चली गई थी एक कट्टे की, पचास के जी के एक कट्टे की कीमत इसकी चौबीस सौ तक चली गई थी। लेकिन क्योंकि गवर्नमेंट इसके ऊपर सब्सिडी देती है तो इस समय प्रेजेंट में दो हज़ार इक्कीस में इसका रेट बारह सौ के आसपास चला हुआ है और इस समय भी डीएपी खाद की मार्केट में भारी कमी है। तो ये था साथियों डीएपी खाद और इसकी इंपॉर्टेंस। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर फिर भी आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day.